नहीं ले गए तो नहीं गए।
कहते हैं कि आतंक की उम्र ज्यादा लंबी नहीं होती। ये सच एक बार फिर अपराध की दुनिया में अपना सिक्का चलाने वाले अतीक अहमद की हत्या के रूप में सामने आया। हालांकि इस वारदात ने उत्तर प्रदेश पुलिस की कार्यशैली पर भी सवाल खड़े किए हैं। मात्र सत्रह साल की उम्र में अतीक ने क्राइम की दुनिया में अपना पहला कदम रखा था, जब उसने उन्नीस सौ उनासी में मोहम्मद गुलाम की हत्या कर दी थी। ये मुकदमा खुल्दाबाद थाने में दर्ज हुआ था, जिसके बाद अतीक ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। जुर्म जैसे अतीक का शगल बन गया। पढ़ाई के पन्ने तो कोरे थे, लेकिन साल दर साल उसके जुर्म की किताब के पन्ने भरते जा रहे थे। बता दें कि अतीक अहमद का जन्म उन्नीस सौ साठ में प्रयागराज के धूमनगंज कसारी नसारी में हुआ था। पिता तांगा चालक हाजी फिरोज अहमद कुश्ती के शौकीन थे। पिता के नक्शे कदम पर चलते अतीक भी कुश्ती लड़ता था। इसी वजह से इलाके में लोग उसे पहलवान के नाम से बुलाते थे। पढ़ाई में मन नहीं लगने के चलते अतीक ने इंटर तक ही पढ़ाई की। इसके बाद सत्रह साल की उम्र में इलाके में ही रंगदारी वसूलने लगा। पूरे प्रदेश में जमीन कब्जा करना, हत्या, लूट, डकैती और फिरौती की घटनाओं को अंजाम देने लगा। अतीक की आपराधिक गतिविधि पर लगाम लगाने के लिए यूपी सरकार ने उन्नीस सौ पिचासी में गुंडा और उन्नीस सौ छियासी में गैंगस्टर की कार्रवाई की। साथ ही और कड़ी निगरानी के लिए सत्रह फरवरी उन्नीस सौ बयानवे को इसकी हिस्ट्री शीट खोली गई, जिसका हिस्ट्री शीट नंबर उनचालीस ए था। अतीक ने माफिया का रसूख हासिल करने के बाद राजनीति के लिए जमीन तैयार करनी शुरू की। उन्नीस सौ नवासी में प्रयागराज पश्चिमी सीट से अपने चिर प्रतिद्वंदी चांद बाबा के खिलाफ चुनावी मैदान में उतरा और पहली बार में ही चांद बाबा को हराकर विधायक बन गया। चुनाव से पहले और चुनाव के दौरान अतीक अहमद और चांद बाबा के बीच कई गैंगवार हुए। कुछ महीने बाद दिन दहाड़े चांद बाबा की हत्या हो गई, जिसके बाद पूरे पूर्वांचल में उसकी बादशाहत कायम हो गई। आपको बता दें कि अतीक पांच बार विधायक और एक बार उस फूलपुर सीट से सांसद भी रहा। साल उन्नीस सौ इक्यानवे और उन्नीस सौ तिरानवे का चुनाव निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में लड़ा और विधायक भी बना। उन्नीस सौ छियानवे में इसी सीट पर एस पी ने अतीक को टिकट दिया और वो फिर से विधायक चुना गया। अतीक अहमद पांचवी बार शहर पश्चिमी से विधानसभा में पहुंच गया। साल दो हज़ार तीन में मुलायम सिंह यादव की सरकार बनी, अतीक की सपा में वापसी हुई। साल दो हज़ार चार के लोकसभा चुनाव में फूलपुर से चुनाव लड़ा और संसद तक पहुंच गया। आपको हमने राजनीतिक करियर में अतीक की कामयाबी को ग्राफिक्स के माध्यम से बताया कि कैसे अतीक ने राजनीति में अपनी पकड़ बनाई। वहीं अब हम आपको बता दें कि राजनीति में अतीक और उसके परिवार को कहां और किससे शिकस्त खानी पड़ी।
बता दें कि दो हज़ार सात चुनाव में अशरफ सपा से उतरा तो पूजा पाल ने पराजित किया। दो हज़ार नौ अतीक अपना दल से प्रतापगढ़ संसदीय चुनाव लड़ा और हार गया। दो हज़ार बारह अतीक अपना दल से पश्चिमी से लड़ा और पूजा पाल ने हरा दिया। दो हज़ार चौदह सपा के टिकट पर श्रावस्ती से लोकसभा चुनाव लड़ा और हार गया। दो हज़ार अठारह जेल में रहते हुए निर्दल फूलपुर से संसदीय चुनाव लड़ा, पराजित हो गया। दो हज़ार उन्नीस वाराणसी सीट से पीएम मोदी के खिलाफ नामांकन कराया, लेकिन लड़ा नहीं। दो हज़ार बाईस यूपी विधानसभा चुनाव में शाइस्ता परवीन ने चुनाव लड़ने का ऐलान किया, लेकिन हाथ खींच लिया। बता दें कि अतीक के पांच बेटे हैं, जिसमें तीसरे नंबर के बेटे असद की पुलिस मुठभेड़ में मौत हो चुकी है। बता दें कि देवरिया कांड का आरोपी अतीक का बड़ा बेटा उमर भी दो लाख का इनामी रह चुका है। दूसरे नंबर के बेटे अली पर पुलिस पचास हजार का इनाम घोषित कर चुकी है। एक लखनऊ जेल में तो दूसरा नैनी जेल में बंद है। वहीं उमेश पाल हत्याकांड में मुख्य आरोपियों में तीसरे नंबर के बेटे असद पर पुलिस ने ढाई लाख से बढ़ाकर पांच लाख का इनाम घोषित किया था, जिसकी मुठभेड़ में मौत हो चुकी है। जबकि दो नाबालिग बेटे एहजम और आबान बाल संरक्षण गृह में हैं। Bureau report, Punjab Kesari T V.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।